गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज फिर से हम Vacancy Era Education के तहत आप लोगों के सामने एक और टेक्नीशियन असिस्टेंट पदों के ऊपर बात करने वाले हैं। तो दोस्तों इसमें कई ढेर सारे पद हैं जिन पे टेक्नीशियन असिस्टेंट की कुछ ज़्यादा वैकेंसी है और इसी दौरान सिस्टम मैनेजर और सिक्योरिटी मैनेजर की यहाँ पे पोस्टें दी हुई है। तो दोस्तों आप लोगों के लिए बड़े खुशखबरी है, DGR के अंदर ये वैकेंसी निकली हुई है और ये पंजाब से निकली हुई है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। हम बात करेंगे शिक्षक योग्यता, syllabus, मेल और फीमेल कैसे आवेदन करेंगे, आयु सीमा की बात हम करने वाले हैं इसमें। तो दोस्तों I hope कि हम सारे पॉइंट आपके क्लियर करवा देंगे। तो दोस्तों पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा और समझिएगा, तभी आप इसमें आवेदन करेंगे। मैं आपको दिखाऊंगा आप कैसे इसमें आवेदन कर सकते हैं, ये भी हम बात करेंगे। दोस्तों वेतन की बात करें तो इसमें पैंतीस हज़ार से एक लाख पच्चीस हज़ार तक सैलरी होगी और ये बड़ी भर्ती है, काफ़ी अच्छी भर्ती है और सभी स्टूडेंट आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको लेके चलते हैं इसके ऑफिशियली वेबसाइट से, जहां से आप लोग आवेदन करेंगे और नोटिफिकेशन के ऊपर जानेंगे। आखिरकार सबसे पहले तो हम जानेंगे इसकी ये नोटिफिकेशन कब जारी हुआ था और ये कब तक चलने वाला है। फिर उसके बाद शिक्षक योग्यता, syllabus के बारे में डिटेल निकालेंगे, महिला या पुरुष कैसे आवेदन करेंगे, क्या एप्लीकेशन फीस होगी, उसके बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इससे पहले आप सभी को बता दें, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल के सब्सक्राइब बटन को ऑन कर लीजिएगा। आने वाले लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको हम हर रोज़ एक न्यू अपडेट के ऊपर बताते हैं और इसी दौरान आपको पूरी जानकारी और पूरी ऑफिशियल साइट के जरिए भी हम जानकारी देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले इसका थोड़ा सा चरण दिखा रहा हूँ मैं, ताकि आप ये लास्ट में भी दिखा सकते हैं, क्योंकि ये ऑफ ऑनलाइन फिल करने का Link है। तो आपको मैं ये अंत में दिखाऊंगा ताकि आप अच्छे से पहले नोटिफिकेशन जान लेते हैं, फिर बाद में इसके बारे में डिटेल निकालेंगे। जैसे कि दोस्तों मैं इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे अभी निकाल रहा हूँ आप लोगों के सामने, तो आप यहाँ से देख लीजिएगा। अगर आप स्वयं देखना चाहते हैं तो मैं इसका Link भी आपको नीचे प्रोवाइड करवा दूंगा। जैसे कि दोस्तों इसमें हम बात करें DGR पंजाब भर्ती 2020 के लिए दो सौ तीन सौ चौबीस मैनेजर और टेक्नीशियन असिस्टेंट पदों की वैकेंसी यानी कि आवेदन हो रहे हैं। शासन सुधार निर्देशालय ने यानी कि DGR Punjab ने मैनेजर और टेक्निकल असिस्टेंट के लिए पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है और ये करीबन 3 फरवरी और 1 बजे के आसपास ये जारी हुआ था पब्लिक ही, और साथ ही उसी दिन से ये इसकी आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आवेदन बहुत जल्दी शुरू हुई है और समय काफ़ी कम है आप लोगों के पास। तो दोस्तों शासन सुधार निर्देशालय DGR Punjab ने मैनेजर और टेक्निकल असिस्टेंट पदों के लिए भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इच्छुक योग्य उम्मीदवार 21 फरवरी तक या उससे पहले निर्धारित प्रारूप के माध्यम से उन पदों के लिए आवेदन कर सकता है।
तो दोस्तों इसमें आप लोगों के सामने एक बात क्लियर हो चुकी है, जो 21 फरवरी से पहले आप इसमें आवेदन करेंगे। नोटिफिकेशन जारी हुआ, जस्ट उसके बाद ऑनलाइन शुरू हो गया, ये फॉर्म फिल होने की प्रोसेसर भी आगे बढ़ चुकी है। इसी दौरान हम बात करें, एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, महत्वपूर्ण तिथि की बात कर लें, ऑनलाइन आवेदन जमा कराने की अंतिम तिथि 21 फरवरी है। तो आपको बता दें कि आज 4 फरवरी है, तो आपके पास समय बहुत कम है। इसी दौरान सीनियर सिस्टम मैनेजर, ये पोस्टों का नाम दिया हुआ है, असिस्टेंट मैनेजर्स और टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट यहाँ पे दी हुई है। तो दोस्तों आप किस पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे तो उसी पोस्ट की क्वालिफिकेशन निर्धारित की गई है। जैसे कि इसकी पूरी डिटेल्स देखें तो ये नोटिफिकेशन जारी हुआ था पंजाब रिक्वायरमेंट अप्लाई 324 पदों पे, और साथ ही ये 3 फरवरी को हुआ था। साथ ही इसके सबमिट करने की तीन इक्कीस फरवरी दिखाई गई है। ऑफिशियली साइट की बात करें तो यहाँ पे इसकी ऑफिशियली साइट का Link दिया हुआ है। साथ ही हम बात करें सिटी मोहाली, और साथ ही ये स्टेट से बात करें भारत के अंदर पंजाब स्टेट से निकली हुई है। अगर दोस्तों आप अदर स्टूडेंट पर आवेदन करते हैं तो आप सभी को जनरल में इंक्लूड किया जाएगा। थोड़ा सा बात रखना, क्योंकि अगर आप राजस्थान के हैं, हरियाणा के हैं या फिर कई अदर स्टेट के आवेदन करते हैं तो आपको जनरल में इंक्लूड किया जाएगा। पेपर इसका हिंदी में होगा और इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, क्योंकि ये चीज़ें आपके पास ज़रूरी होगी। और साथ ही हम बात करें शिक्षक योग्यता, पहली और पहले आपकी क्लियर करवाते हैं शिक्षक योग्यता, सीनियर सिस्टम मैनेजर और इसके असिस्टेंट मैनेजर उम्मीदवारों के लिए विश्वविद्यालय और फाइनेंस टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन, कंप्यूटर साइंस और एम बी ए और बी ई बी टेक होना ज़रूरी है, और किसी भी मान्यता प्राप्त computer application M B A degree होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ ही टेक्निकल असिस्टेंट की बात करें तो दोस्तों इसमें भी बी टेक मांगी गई है, जो आपकी यहाँ पे ट्रेडें दी हुई है उसके अनुसार आप इसमें आवेदन करेंगे। अब एक बार फिर से देख लेते हैं, आयु सीमा हमने बताई थी कि 18 से 37 वर्ष होगी। साथ ही इसमें सरकारी मापदंडों के अनुसार आपको छूट भी दी जाएगी, तो ऐसा करके 42 तक आपकी आयु सीमा हो जाएगी। अब सबसे अच्छी बात होगी आपकी सैलरी की बात करें तो दोस्तों इसमें 35,000 टेक्निकल असिस्टेंट की बात है, और सीनियर सिटीजन मैनेजर की बात करें तो एक लाख पच्चीस हज़ार तक आपकी सैलरी होगी। तो दोस्तों जल्दी कीजिए, 21 फरवरी से पहले आप इसे आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए मैंने अभी स्टार्टिंग में सबसे पहले आपको Link दिखाया था और फिर से एक बार दिखा देंगे आपको को, कोई ना। और हम बात करें इसके अंदर डीजी एप्लीकेशन शुल्क के बारे में, तो दोस्तों अगर आप अदर स्टेट के जाते हैं तो आपको हज़ार रुपये देना होगा। बाकी पंजाब में एससी, एसटी और शारीरिक कमज़ोर वर्गों के लिए दो सौ पचास और पाँच सौ रुपये शुल्क देना होगा। तो चलिए दोस्तों, ये था एप्लीकेशन फ़ीस। अब आप पहली बार लॉगिन कर रहे हैं या फिर पहली बार आप आवेदन कर रहे हैं तो आप न्यू पंजीकरण पे क्लिक कीजिएगा। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का Link है, आप यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो आपका न्यू रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी होगा, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों हमने इसका न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस होगी वो यहाँ से आप देख सकते हैं और इसे जमा करवा सकते हैं। इस पे क्लिक कीजिएगा और इस पर सबमिट करने के बाद आप अपने पास ईमेल आईडी और जो भी आपकी यहाँ पे डाटा फिल कर सकते हैं, क्योंकि ये सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन होगा फॉर्म। और रजिस्ट्रेशन करने के लिए नेम, मिड लास्ट नेम और आपकी email ID, mobile number, password और कंफर्म पासवर्ड, और फिर इसी दौरान आपको ये कैप्चर इसमें फीड कीजिएगा और सबमिट कर दीजिएगा और आगे अपना फॉर्म रजिस्ट्रेशन अपनी मेल आईडी पे चेक कीजिएगा और इसे आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें स्कैन आपकी फ़ोटो और साइन होगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। तो ये था दोस्तों पूरी वैकेंसी का डाटा आपके सामने मैंने रख दिया है। अगर ये चीज़ आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।